Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. Friends, आज की वीडियो क्लास ट्वेल्थ physics वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में हम अति लघु, मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघु देखने वाले हैं। और ये अति लघु की थर्ड वीडियो है। इससे पहले अगर आपने अति लघु एक नंबर वाले क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको physics की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आप जाके देख सकते हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए, और अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। देखिए, धातुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग तथा श्रांति काल में संबंध बताना है। तो अनुगमन वेग क्या होता है? अनुगमन वेग होता है वीडी, और श्रांति काल क्या होता है? श्रांति काल होता है टाउ। अब इसमें आपको संबंध बताना है। तो देखिए इस तरीके से आपका क्वेश्चन बन के आया, अथवा में भी आया। अब देखिए, अनुगमन वेग वीडी बराबर होता है ई वी टाउ अपॉन में एल एम। क्या होता है? ई वी टाउ अपॉन में एल एम, जहां टाउ क्या होता है? श्रांति काल, एल होता है धातु के तार की लंबाई, एम होता है इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान तथा वी होता है विभवांतर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि आवेश की गतिशीलता को परिभाषित कीजिए। तो आवेश की गतिशीलता को परिभाषित करने के लिए हमने देखा किसी आवेश वाहक के अनुगमन वेग वीडी ये रहा तथा आरोपित वैद्युत क्षेत्र ई, ठीक है, के अनुपात को उस आवेश वाहक की गतिशीलता कहते हैं। इसे म्यू से प्रदर्शित करते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन चार, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अपवाह ब्रैकेट में अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा घनत्व में संबंध लिखिए। तो देखिए अनुगमन वेग और वैद्युत धारा घनत्व में संबंध, यानी कि वैद्युत घनत्व वो धारा घनत्व में संबंध। तो देखो अनुगमन वेग वीडी बराबर क्या होता है? जे अपॉन में एन ई होता है। क्या होता है? जे अपॉन में एन ई। ये आपको याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए जहां जे धारा घनत्व है और एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा ई इलेक्ट्रॉनों पर आवेश है। किसी चालक में बहने वाली वैद्युत धारा तथा अनुगमन वेग के बीच संबंध लिखिए। तो क्या लिखना है हमें? बहने वाली धारा आई और अनुगमन, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ईजी है, आप आराम से लिख सकते हैं। वैद्युत धारा आई बराबर एन ई ए वी डी, जहां एन इलेक्ट्रॉन घनत्व, ए अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, वी डी इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग तथा ई इलेक्ट्रॉनिक आवेश है। क्लियर है मेरी बात? नेक्स्ट देखते हैं, किसी पदार्थ के विशिष्ट प्रतिरोध से आप क्या समझते हैं? तो विशिष्ट प्रतिरोध से आप क्या समझते हैं आपको ये बताना है। तो देख लीजिए, इसको देख लेते हैं। विशिष्ट प्रतिरोध से हम क्या समझते हैं? तो देखिए, जब किसी चालक तार के भीतर किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई तथा धारा घनत्व जे के अनुपात को उस चालक के पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध अथवा प्रतिरोधकता कहते हैं। क्या पढ़ा हमने? किसी चालक तार के भीतर किसी भी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई तथा धारा घनत्व जे के अनुपात को क्या कहते हैं? सिंपल ई और जे के अनुपात को विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, और इसका फॉर्मूला एक और होता है आर ए अपॉन में एल। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, किसी अर्धचालक का ताप बढ़ाने से उसकी वैद्युत चालकता क्यों बढ़ जाती है? वैद्युत चालकता सिग्मा बराबर होता है N E square tau upon में एम। अब जो सिग्मा है वो प्रपोर्शनल है एन टाउ के, क्योंकि देखो यहाँ पर एन टाउ है। ठीक है, ताप बढ़ाने पर सहसंयोजी बंध टूट जाने के कारण एकांक आयतन में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ने से अर्धचालक की वैद्युत चालकता बढ़ जाती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आ चुका है पहले भी कि कम विभवांतर पर धात्विक चालक एवं टॉर्च के बल्ब के लिए विभवांतर और धारा के बीच ग्राफ कीजिए। तो देखो सिंपल सा है कि यहाँ पर कम विभवांतर वैद्युत चालक के लिए देखें अगर, तो जैसे जैसे आई का मान बढ़ेगा वैसे वैसे वी का मान बढ़ेगा, तो ये वाला आपका ग्राफ बन जाएगा। और ये वाला टॉर्च के बल्ब के लिए होगा कि जैसे जैसे धारा का मान बढ़ेगा और वोल्टेज का मान भी बढ़ेगा, लेकिन वो कंटिन्यूसली नहीं बढ़ेगा जैसे यहाँ पर बढ़ रहा था, वो कंटिन्यूसली नहीं बढ़ेगा। यहाँ पर धारा का मान बढ़ रहा है, देखिए ध्यान से देखिएगा कि धारा का मान आगे की तरफ बढ़ रहा है, वोल्टेज का मान रैपिडली नहीं बढ़ रहा है, धीरे धीरे करके बढ़ रहा है, है ना। तो ये तरीके से हम देख सकते हैं, ठीक है, उसमें वोल्टेज थोड़ी सी कम होती है। विशेष प्रतिरोध की विमा लिखिए, तो विशेष प्रतिरोध की विमा आपको याद करनी है, रो बराबर होता है एम एल की पावर थ्री टी की पावर थ्री माइनस की ए की पावर माइनस टू, ठीक है, ये होती है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूमेरिकल एक छोटा सा, किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन 0.7 एंगस्ट्रॉम त्रिज्या की कक्षा में 6.6 point six into ten to the power four metre per second की चाल से गति कर रहा है, कक्षा में तुल्य धारा ज्ञात करो। तो देखो किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन के परिभ्रमण के कारण उत्पन्न विद्युत धारा आई बराबर क्या होती है, ई अपॉन में टी, जहां टी होता है परिक्रमण काल। देखो समय बराबर क्या होता है, समय बराबर परिक्रमा कर रहा है, देखो ये क्या कर रहा है, परिक्रमा कर रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन परिक्रमा ही तो करता है, किसकी परमाणु, इसकी नाभिक की, ठीक है, परमाणु के अंदर। तो एक चीज़ देखो जरा कि ये परिक्रमा कर रहा है तो ये क्या बना है, सर्कल बना रहा है, वृत्त बना रहा है, और वृत्त की परिक्रमा यानी कि दूरी क्या होती है, ये टू पाई आर होती है परिधि। तो देखो दूरी हो गई, समय बराबर होता है दूरी बटे में चाल, तो, तो दूरी हो गई टू पाई आर और बटे में चाल हो गई वी, इनकी वैल्यू रख दी हमने। देखो ध्यान से, अब हमने आई देखा, आई is equals to क्या हो जाएगा, तो आई is equals to हमने यहाँ पर रख दिया ई अपॉन में टी होता है, तो देखो ई और अपॉन में टी, टी की वैल्यू जब रखोगे तो आप देखोगे ये टू पाई आर तो नीचे आ गया, वी ऊपर चला जाएगा, ये वी ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब इसकी वैल्यू रखी और सॉल्व करना तो आपका आंसर आ जाएगा two point four into ten to the power minus का फाइव एम्पियर। नेक्स्ट देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया तो अनुगमन वेग या अपवाह वेग, इलेक्ट्रॉनों को प्राप्त वह सूक्ष्म नियत वेग, वह सूक्ष्म नियत वेग जो मुक्त इलेक्ट्रॉनों को तार की लंबाई के अनुदिश उच्च विभव वाले सिरे की ओर गति के लिए प्रेरित करता है, अनुगमन वेग कहलाता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है अनुगमन वेग क्या है कि इलेक्ट्रॉनों को प्राप्त वह सूक्ष्म नियत वेग जो मुक्त इलेक्ट्रॉनों को तार की लंबाई के अनुदिश उच्च विभव वाले सिरे की ओर गति के लिए प्रेरित करता है, अनुगमन वेग कहलाता है। अनुगमन वेग तथा धारा में घनत्व में संबंध वी डी बराबर जे अपॉन एन ई, पहले भी पढ़ चुके हैं, जे बराबर धारा घनत्व होता है, एन चालक के एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या और ई इलेक्ट्रॉनिक आवेश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी चालक के भीतर वैद्युत क्षेत्र ई तथा धारा घनत्व जे में क्या संबंध है? तो ई व जे में संबंध क्या है, ई बराबर होता है रो जे, क्या होता है ई व ई बराबर रो जे होता है, जहां रो चालक के पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धारा घनत्व विशिष्ट चालकता तथा वैद्युत क्षेत्र में क्या संबंध है? तो धारा घनत्व जे बराबर होता है विशिष्ट चालकता सिग्मा और गुणा में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई, तो जे बराबर सिग्मा ई होता है, याद रखना है।
नेक्स्ट देखिए, ओमीय तथा अनोमीय परिपथ प्रतिरोधों के लिए वोल्टता तथा धारा आई के बीच ग्राफ खींचिए। तो देखो हम जानते हैं ओमीय परिपथ जो ओम के नियम का पालन करते हैं, यानी कि वी का मान जैसे जैसे बढ़ेगा आई का मान भी वैसे वैसे बढ़ेगा, मतलब सिंपल ऐसे करके। और यहाँ पर अनोमीय परिपथ कैसा भी बना दो, है ना, ऐसा बना दो या फिर ऐसा बना दो, बस वो सिंपल सीधा नहीं आना चाहिए। तो ये हो गया अनोमीय परिपथ के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, वैद्युत चालक विशिष्ट चालकता क्या है, सॉरी क्या है, विशिष्ट चालकता क्या है। तो देखिए किसी पदार्थ के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं, उस पदार्थ की विशिष्ट चालकता कहते हैं। सिंपल विशिष्ट चालकता सिग्मा बराबर क्या होता है, वन अपॉन विशिष्ट प्रतिरोध रो, ठीक है। जो विशिष्ट प्रतिरोध की विमा होगी वही उसकी उल्टी हो जाएगी, ohm inverse into metre inverse, ठीक है, और ये उसकी विमा हो गई। नेक्स्ट देखते हैं, विशिष्ट चालकता पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा इसको, कि किसी धातु अथवा मिश्र धातु चालक का ताप बढ़ाने पर विशिष्ट चालकता कम होगी, क्योंकि ताप बढ़ाने पर विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ता है। अर्धचालकों एवं वैद्युत अपघट्टों की विशिष्ट चालकता पर ताप का प्रभाव चालकों के विपरीत होता है। नेक्स्ट देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा ध्यान से, ये भी इंपॉर्टेंट है कि किसी धातु के प्रतिरोध पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। ताप बढ़ाने से किसी चालक के प्रतिरोध में वृद्धि को दर्शाने वाला सूत्र लिखिए। तो देखो सूत्र आर टी बराबर होता है आर नॉट और वन प्लस अल्फा टी, जहाँ पे आर टी जो हो गया वो प्रोपोर्शनल हो गया टी के, अर्थात ताप बढ़ने से प्रतिरोध बढ़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, ताप वृद्धि के साथ किसी धातु की प्रतिरोधकता में वृद्धि व्याख्या, वृद्धि की व्याख्या करनी है। तो ताप वृद्धि से धातु की प्रतिरोधकता रो बढ़ जाती है। नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद में, किसी चालक के मुक्त इलेक्ट्रॉनों के शांति काल पर ताप के प्रभाव की व्याख्या करो। तो जब किसी चालक का ताप बढ़ाया जाता है तो उसके मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग बढ़ जाता है, जिसके कारण शांति काल घट जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ताप गुणांक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिएगा, फॉर्मूले को लिख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। क्या है कि ताप गुणांक अल्फा बराबर R T minus R naught upon में आर नॉट इंटू टी प्रति डिग्री सेल्सियस से। आर नॉट होता बराबर वन ओम, टी बराबर वन डिग्री सेल्सियस, तो अल्फा बराबर हो जाएगा R T minus R naught. प्रतिरोध में वृद्धि, अतः यदि किसी तार का जीरो डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध एक ओम हो तो उस तार का ताप वन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने पर उसके प्रतिरोध में होने वाली वृद्धि उस तार के पदार्थ के प्रतिरोध ताप गुणांक के बराबर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक सेल का विद्युत वाहक बल दो वोल्ट है, इस कथन का क्या अर्थ है? तो देखो सेल का वैद्युत वाहक बल दो वोल्ट है, इसका क्या तात्पर्य है कि एकांक धनावेश को सेल सहित एक बार पूर्ण परिपथ में प्रवाहित करने में जो किया गया कार्य होगा वो दो जूल होगा, ठीक है। फिर है किरचॉफ का धारा नियम बताइए, मतलब उसका बताना है आपको, सिंपल डेफिनेशन है ना छोटी सी, कि किसी वैद्युत परिपथ में किसी भी संधि पर मिलने वाली सभी धाराओं का बीजगणित योग शून्य होता है, सिग्मा आई बराबर जीरो, ठीक है। नेक्स्ट है, वैद्युत परिपथ का किरचॉफ का प्रथम नियम किस भौतिक राशि के संरक्षण में संबंध रखता है? तो हम जानते हैं प्रथम नियम आवेश के संरक्षण पर आधारित है। फिर है वैद्युत परिपथ हेतु किरचॉफ का द्वितीय नियम किस राशि के संरक्षण पर आधारित है? तो द्वितीय नियम ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बस लास्ट क्वेश्चन आ रहे हैं। व्हीटस्टोन सेतु की संतुलन अवस्था में उसकी भुजाओं प्रतिरोधों में संबंध बताइए। तो पी अपॉन क्यू बराबर आर अपॉन एस, पता होगा, बहुत ईजी है। व्हीटस्टोन सेतु के सुग्राही होने की शर्त क्या है? तो व्हीटस्टोन सेतु के चारों भुजाओं में प्रतिरोध एक ही कोटि के होने चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट है व्हीटस्टोन सेतु में यदि सेल तथा धारा मापी की स्थिति परस्पर बदल दी जाए तो संतुलन की स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ेगा और क्यों? तो संतुलन की स्थिति में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि सेल तथा धारा मापी की भुजाएं संयुग्मी भुजाएं होती हैं, एक दूसरे से कनेक्ट होती हैं, ठीक है, ठीक है। इसके बाद देखो न्यूमेरिकल्स हैं, आपको ये वाला क्वेश्चन बता देता हूँ मैं इस तरीके से। 2023 का आपका न्यूमेरिकल है, 2023 का है, इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर कर लीजिएगा। एक 1.5 वोल्ट वैद्युत वाहक बल वाले सेल का आंतरिक प्रतिरोध दे रखा है, है ना। तो देखो ई दे रखा है, स्मॉल are दे रखा है, कैपिटल आर दे रखा है और आपसे वी पूछा है। वी बराबर क्या होता है, I R होता है। अब देखो आपको आर तो दे रखा है, आपको आई पता करना है, तो आई बराबर क्या होता है, आई बराबर होता है ई अपॉन में capital R plus R. E की वैल्यू रखी यहाँ पे और कैपिटल आर प्लस आर रख दिया, तो 1.5 अपॉन में 2.9 प्लस 0.1, तो ये तो 3 हो जाएगा और ये 1.5 है ऊपर, 15 से ये कट जाएगा तीन बार, इसको काटेंगे तो 1.545 वोल्ट आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक चालक में 50 वोल्ट पर 2 मिली एम्पियर तथा 60 वोल्ट पर 3 मिली एम्पियर धारा बहती है, चालक ओमीय है या अनोमीय, इसे गणना द्वारा स्पष्ट कीजिए। तो आर वन बराबर हो गया वी अपॉन आई, पहले हमने एक देखा पचास बटे दो, दो इंटू टेन टू the minus का थ्री करके देखा तो ये आ गया पच्चीस किलो ओम, और इसको करके देखा साठ बटे तीन तो ये आ गया बीस किलो ओम। तो देखिए आप, पहले आर वन ये था लेकिन ये तो बराबर होना चाहिए था, तो ये असमान है, तो इसलिए चालक अनोमीय है। कैसा है, अनोमीय। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि 10 ओम प्रतिरोध के तार को 5 बराबर भागों में काटकर उनको समानता क्रम में जोड़ दिया गया है। तो समानता क्रम का फॉर्मूला ये होता है, और 10 को 5 बराबर भागों में काटा है तो हम 5 का डिवाइड दे देंगे तो 2 ओम 2 ओम में काट दिया है, ठीक है। इस तरीके से इसका समानता सॉल्व कर लेंगे, जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, देखो इसकी शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ आपको कि किसी तार का प्रतिरोध आर ओम है, यदि इसे मूल लंबाई के एन गुना खींचा जाए, मतलब एन गुना खींचा जाए, मतलब कितने भी गुना खींचा जाए, 2 गुना 3 गुना खींचा जाए, तो इस खींचे हुए नए तार का प्रतिरोध क्या होगा। तो देखो ये याद रखना बस फॉर्मूला, और कुछ भी रखने की जरूरत नहीं है कि are to बराबर होता है N R N square R, ठीक है, are to बराबर होता है एन स्क्वायर आर, ठीक है। तो ये था हमारे आज के क्वेश्चन, जो कि आपको अगर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो पे चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।